अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं Arzoo Ansari इस नई इंफॉर्मेशन वाली वीडियो में तहे दिल से आपका इस्तकबाल करती हूँ। तो आइए बिना ज़्यादा बात किए शुरू करते हैं आज का वीडियो। पिछले एपिसोड का सवाल, कयामत के दिन सबसे पहले किस इबादत के बारे में पूछताछ होगी? आपके ऑप्शन थे ये, ए ज़कात के बारे में, बी नमाज के बारे में, सी हज के बारे में, डी सदक़े के बारे में। और माशाअल्लाह आप लोगों ने सही जवाब दिए थे। सही जवाब है बी नमाज के बारे में। और जिन लोगों ने कमेंट में सही जवाब दिए हैं उनका नाम है साहिल टेलर, फरहा बानो सुम्मू, रिजवान अंसारी, मोहम्मद तारिक आजमी। तो आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया कमेंट में सबसे पहले जवाब देने के लिए। Jinnat ko jala Dene wali dua कौन सी है? आपके ऑप्शन ए सूरह मुल्क, बी सूरह यासीन, सी सूरह जिन, डी सूरह मोमिनून। और आपका वक्त शुरू होता है अब। सही जवाब है डी सूरह मोमिनून। हदीस के मुताबिक सूरह मोमिनून की आखिरी तीन आयत को अगर कोई शख्स किसी ऐसे इंसान के कान में पढ़े जिसको Jinnat परेशान करते हों, तो वो शख्स इन आयतों को सुनकर दुरुस्त हो जाएगा और जो Jinnat उसके अंदर होगा वो जलकर ख़त्म हो जाएगा। ये वाकया हदीस में मिलता है। एक शख्स था जिसको Jinnat परेशान कर रहे थे और वो इसी वजह से बीमार रहता था। जब वो शख्स अब्दुल्ला इब्ने मसऊद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के पास आए और अपनी परेशानी बताई तो हजरत अब्दुल्ला इब्ने मसऊद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कुरान करीम की सूरह मोमिनून सूरह नंबर तेईस की आखिरी की तीन आयतें एक सौ सोलह, एक सौ सत्रह और एक सौ अठारह उनके कान में पढ़कर दम कर दी, जिसे आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। जैसे ही अब्दुल्ला इब्ने मसऊद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने उस सहाबी के कान में इन आयतों को पढ़ा तो ये आयतें सुनकर वो Jinnat जो उनको इतना परेशान करता था फौरन उसी वक्त जलकर राख हो गया और उसी वक्त वो सहाबी एकदम दुरुस्त हो गए। ये सारा वाकया जब हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने हजरत अब्दुल्ला इब्ने मसऊद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से कहा, तुमने इनके कान में कौन सी आयत पढ़ी थी? तो उन्होंने कहा, मैंने तो बस सूरह मोमिनून की आखिरी की तीन आयत पढ़ी। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया, बस यही तीन आयतें सुनकर वो जिन्नात जलकर ख़त्म हो गया, राख हो गया। और याद रखना, अगर कोई मजबूत ईमान वाला सच्चे और पक्के यकीन के साथ इन आयतों को पढ़कर अगर किसी पहाड़ पर भी फूंक दे तो वो पहाड़ भी अपनी जगह से हिल जाएगा। ये इतनी ताकतवर और मुक़द्दस आयत है। अगर आपको या आपके किसी करीबी दोस्त को जिन परेशान कर रहे हैं, जैसे डरावने ख्वाब आना या एकदम से नींद में चमक जाना या बिना वजह बीमार रहना, अगर ऐसा किसी के साथ होता है तो सच्चे और पक्के यकीन के साथ और अल्लाह पर भरोसा रखकर इन आयतों को पढ़कर उसके कान में दम कर दे, यकीनन इंशाअल्लाह वो फौरन दुरुस्त हो जाएगा। बेशक कुरान में हर चीज़ का इलाज है। नाजरीन, अब मैं आप लोगों को ऐसा सवाल दे रही हूँ जिसका जवाब आपको देना है कमेंट बॉक्स में। इस्लाम में सबसे पहले मुफ्ती कौन हुए? आपके ऑप्शन ए हजरत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, बी हजरत बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, सी हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, डी हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। और नाजरीन, इसका सही जवाब मैं आप लोगों को नहीं बताऊंगी, बल्कि इसका सही जवाब आप लोग मुझे कमेंट करके बताएं। उम्मीद करती हूँ ये नई इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी।